Hi guys, welcome you all once again. So आज की इस वीडियो में हम लोग अपने डीसी मोटर की स्पीड को कंट्रोल करेंगे अपने Timer 2 के Phase करेक्ट PWM मोड के थ्रू। सो, अगर आप लोगों को नहीं पता Phase करेक्ट PWM मोड क्या होता है और इसको हम कैसे यूज करते हैं, तो आप इससे प्रीवियस जो दो वीडियोस हैं उनको ज़रूर से देख लीजिएगा। सो, फिलहाल हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले हम लोग अपने सर्किट डायग्राम को यहाँ पर समझ लेते हैं। देखिए, यहाँ पर हम लोग एक बटन को कनेक्ट करने वाले हैं अपने पीसी ज़ीरो पिन से, और बेसिकली इस बटन के थ्रू ही हम लोग अपना जो मोटर है उसकी स्पीड को कंट्रोल करेंगे, ठीक है। और सेकेंडली हम लोग अपना जो Microcontroller है इसको एक्सटर्नल क्रिस्टल ऑसिलेटर से रन कर रहे हैं और इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो 12 मेगाहर्ट्ज़ है। इसका ये मतलब है कि हम लोगों का जो सीपीयू होगा वो 12 मेगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी से रन होगा और जो Timer हम यहाँ पर रन करेंगे उसको भी इसी फ्रीक्वेंसी से रन करेंगे। अब जो भी हम लोग यहाँ पर वेव जनरेट करने वाले हैं वो Timer 2 की हेल्प से कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपको क्लियर होना चाहिए कि Timer 2 में हम लोग जो भी यहाँ पर PWM वेव फॉर्म्स को जनरेट करते हैं वो हम OC2 के थ्रू करते हैं। सो, जो भी हम लोगों की यहाँ पर वेव फॉर्म जनरेट होगी इसको हम लोग L two nine three D I C के इनपुट में देंगे और इसके आउटपुट एंड में हम लोग यहाँ पर मोटर को कनेक्ट करने वाले हैं। अब यहाँ पर आप लोगों के माइंड में एक क्वेश्चन आ सकता है कि हम लोग जो मोटर है उसको डायरेक्टली कंट्रोलर से कंट्रोल क्यों नहीं कर रहे हैं और बेसिकली हम लोग यहाँ पर L two nine three D क्यों लगा रहे हैं। तो देखिए, हम लोगों का जो Microcontroller है वो मैक्सिमम यहाँ पर 5 Voltz ही आउटपुट दे सकता है। अगर उससे ज़्यादा वोल्टेज आपको चाहिए तो ये चीज़ पॉसिबल इसके थ्रू नहीं हो सकती है, ठीक है। अब हम लोगों का जो ये मोटर है ये बेसिकली ऑपरेट हो रही है 12 वोल्ट में, ठीक है। तो डायरेक्टली आप यहाँ पर इसको कनेक्ट नहीं कर सकते हैं, इस वजह से हम लोगों को यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, L two nine three D I C को यूज़ करना पड़ेगा। अब L two nine three D I C कैसे वर्क करती है इसके बारे में मैं सेपरेटली आगे आने वाली वीडियोस में कवर करूंगा। फिलहाल हम समझते हैं हम लोगों का जो टास्क है वो एग्जैक्टली काम कैसे करेगा। सो इनिशियली जो भी हम लोगों की यहाँ पर वेवफॉर्म जनरेट होगी उसकी ड्यूटी साइकिल 0% होगी। तो 0% ड्यूटी साइकिल के करस्पॉन्डिंग हम लोगों का जो यहाँ पर मोटर है ये ऑफ कंडीशन में रहेगी। अब ड्यूटी साइकिल अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए हम लोगों को यहाँ पर जो बटन है इसको प्रेस करना पड़ेगा। सो, जब फर्स्ट टाइम आप इस बटन को प्रेस करेंगे तो हम लोग अपना जो ड्यूटी साइकिल है उसको 20% से इंक्रीज कर देंगे। तो जैसे ही आप लोगों का यहाँ पर 20% ड्यूटी साइकिल वाली वेव जनरेट होगी वैसे आपका जो मोटर है वो भी चलना स्टार्ट हो जाएगा, बट इसकी जो स्पीड होगी वो भी आपका 20% ही आपको मिलेगी।
अब इसके बाद जब आप सेकेंड टाइम इस बटन को प्रेस करेंगे तो आपका जो ड्यूटी साइकिल है 20 से 40 परसेंट होगा। फिर से थर्ड टाइम अगर प्रेस करेंगे तो 60 परसेंट होगा। फोर्थ टाइम अगर आप प्रेस करेंगे तो 80 परसेंट, फिफ्थ टाइम अगर आप करेंगे तो 100 परसेंट ड्यूटी साइकिल हमको मिलेगी। उसके करस्पॉन्डिंग आपका यहाँ जो मोटर है इसकी भी स्पीड आपको चेंज होती हुई नजर आएगी। जब 100 परसेंट हम लोगों की ड्यूटी साइकिल हो जाएगी तो ये जो मोटर है वो अपनी फुल स्पीड से रन होने लगेगी, ठीक है। अब इसके बाद जैसे ही आप लोग सिक्स्थ टाइम अपने इस बटन को प्रेस करेंगे तो वैसे ही हम लोग यहाँ पर बेसिकली जो 100 परसेंट ड्यूटी साइकिल थी उसको 0 परसेंट कर देंगे। तो इसके बाद आपका जो मोटर है वो एकदम से स्टॉप हो जाएगा। सो ये हम लोगों का टास्क है। नेक्स्ट हम लोगों को अपनी प्रोग्रामिंग को देखना है, बट प्रोग्रामिंग को देखने से पहले आप लोगों को थोड़ा सा यहाँ पर कुछ कैलकुलेशंस को देखना होगा। सो, फिलहाल हम लोग अपना जो Timer टू है उसको 12 मेगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी से ऑपरेट कर रहे हैं और Timer टू में हम लोगों को प्री डिफाइंड यहाँ पर कुछ ऐसे प्री स्केलर्स मिलते हैं। सो, इन प्री स्केलर्स के करस्पॉन्डिंग आप चाहें तो जो भी आपका यहाँ पर आउटपुट वेवफॉर्म जनरेट होगी उसकी फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। ये हम लोगों का फॉर्मूला है। अब इस फॉर्मूले में अगर आप लोग यहाँ पर 12 मेगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी रखेंगे और अलग अलग प्री स्केलर्स अगर आप यहाँ पर रखेंगे तो उसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों को यहाँ पर आउटपुट वेव फॉर्म की फ्रीक्वेंसीज मिल जाएंगी, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर वन प्री स्केलर यूज करते हैं तो इसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों को यहाँ पर 23.529 किलोहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी मिलती है, ठीक है। और इसके करस्पॉन्डिंग आप चाहें तो अपना यहाँ पर टाइम पीरियड भी निकाल सकते हैं। सो वन प्री स्केलर के करस्पॉन्डिंग हम लोगों को 0.0425 मिली सेकेंड्स या फिर आप कह सकते हैं 42.50 माइक्रो सेकेंड्स का टाइम पीरियड मिलता है। सेम ऐसे ही अलग अलग प्री स्केलर्स के लिए आपको अलग अलग यहाँ पर आउटपुट वेव फॉर्म की फ्रीक्वेंसीज मिल जाएंगी, ठीक है। तो इससे पहले जब हम लोगों ने PWM के इंट्रोडक्शन को देखा था तो उस समय मैंने आपको बताया था जो हम लोगों की मोटर्स होती हैं उनको कंट्रोल करने के लिए हम लोगों को यहाँ पर जो फ्रीक्वेंसी है वो वन किलो हर्ट्ज से फ्यू ऑफ किलो हर्ट्ज के बीच में ही चाहिए होती है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर देखिए इन प्री स्केलर्स को यूज नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा आप चाहें तो यहाँ पर वन या फिर एट जो प्री स्केलर है इनमें से किसी एक प्री स्केलर को यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल मैं यहाँ पर वन प्री स्केलर को चूज करूंगा। सो नेक्स्ट इसके बाद हम अपनी प्रोग्रामिंग को देख लेते हैं। सो, प्रोग्रामिंग में सबसे पहले हम लोगों को अपने सीपीयू की फ्रीक्वेंसी बतानी होगी। फिलहाल हम लोग यहाँ पर एक्सटर्नल क्रिस्टल ऑसिलेटर के थ्रू अपने सीपीयू को रन करने वाले हैं जिसकी फ्रीक्वेंसी 12 मेगाहर्ट्ज है। तो उस चीज़ को डिफाइन करने के लिए हम लोगों ने यहाँ पर hash define F underscore CPU then 12 megahertz यहाँ पर लिख लिया। और यहाँ पर ये जो यूएल है ये बेसिकली क्या है, अनसाइंड लॉन्ग है, ठीक है।
नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों को यहाँ पर A V R slash I O dot H नाम के हेडर फाइल को इंक्लूड करना है। इसके बाद अगर आप लोग यहाँ पर डिले यूज करना चाहते हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग util slash delay dot H नाम के हेडर फाइल को हमने इंक्लूड किया। और इसके बाद हम लोग यहाँ पर इंटरप्ट को यूज करना चाहते हैं तो उसके लिए आप लोगों ने A V R slash interrupt dot H नाम के हेडर फाइल को भी इंक्लूड कर लिया है। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर दो ग्लोबल वेरिएबल्स लिए हैं और अनसाइंड इंट टाइप के वेरिएबल हैं और इनका नाम बटन और एम स्पीड है। सो, जो भी आप लोगों का यहाँ पर बटन का स्टेटस होगा उसको हम लोग बटन नाम के वेरिएबल में सेव करेंगे या फिर स्टोर करेंगे और आपका जो मोटर की स्पीड है उसको हम लोग एम स्पीड जो वेरिएबल है इसके थ्रू कंट्रोल करेंगे, ठीक है। सो नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों के पास मेन फंक्शन है। अब मेन फंक्शन के अंदर सबसे पहले हम लोग यहाँ पर T C C R two register को सेट करेंगे, ठीक है। सो, हम लोगों का जो Timer 2 है उसको हम लोग phase correct PWM mode में यूज करना चाहते हैं, तो इसके करस्पॉन्डिंग आपको W G M two zero जो बिट है इसको 1 करना पड़ेगा। सिमिलरली आप यहाँ पर 1 प्री स्केलर यूज करना चाहते हैं तो उसके लिए आप लोगों ने यहाँ पर सी एस टू जीरो जो बिट है इसको 1 करना पड़ेगा। और जो भी आप यहाँ पर आउटपुट लेंगे वो नॉन इन्वर्टेड मोड में लेना चाहते हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग आपको जो कॉम टू वन है इस बिट को भी 1 करना होगा। तो इतना काम हम लोगों ने यहाँ पर कर लिया। ना इसके बाद जो भी हम लोग आउटपुट है उसको पी बी थ्री या फिर ओ सी टू के थ्रू लेना चाहते हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग आपको यहाँ पर, अ, पी बी थ्री को आउटपुट डिफाइन करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम लोगों ने यहाँ पर D D R B register को सेट कर लिया। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोग यहाँ पर जो ओ सी आर टू रजिस्टर है इसमें वैल्यू इनिशियली 0 दे रहे हैं। तो 0 अगर आप यहाँ पर वैल्यू देंगे तो इसका ये मतलब है कि इनिशियली आप लोगों का जो यहाँ पर ड्यूटी साइकिल होगा वो 0% होगा। अब इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर ग्लोबल इंटरप्ट को इनेबल करना है तो उसके लिए आपने SEI जो फंक्शन होता है उसको कॉल किया। और इसके बाद हम लोगों को यहाँ पर लोकल इंटरप्ट को इनेबल करना होता है तो लोकल इंटरप्ट को इनेबल करने के लिए हम लोगों के पास यहाँ पर टी I am S के रजिस्टर है। और यहाँ पर जो Timer 2 है उसके साथ हम लोगों के बेसिकली दो इंटरप्ट्स होते हैं, ठीक है। एक आपका होता है Timer ओवरफ्लो इंटरप्ट और दूसरा होता है कंपैरिजन मैच इंटरप्ट, ठीक है। तो फिलहाल हम लोग यहाँ पर सिर्फ Timer ओवरफ्लो इंटरप्ट को इनेबल करना चाहते हैं तो उसका करस्पॉन्डिंग आपका यहाँ पर टी ओ आई ई टू जो बिट है इसको आप लोगों ने 1 कर दिया। नाउ इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर वाइल लूप है जो कि एक इनफाइनाइट लूप है। अब इस लूप के अंदर क्या हो रहा है ये हम देख लेते हैं। सो वाइल लूप के अंदर हम लोग यहाँ पर बटन नाम के वेरिएबल में अपने पी सी जीरो जो पिन है उसके स्टेटस को सेव करेंगे या फिर स्टोर करेंगे। सो, अगर आप लोगों का बटन ऑन कंडीशन में होगा तो उसके करस्पॉन्डिंग आप लोगों का जो ये वेरिएबल है इसमें 1 स्टोर होगा, और अगर आपका बटन यहाँ पर ऑफ कंडीशन में रहता है तो उस केस में आपका जो ये बटन है इसमें 0 स्टोर होगा।
और इसके बाद हम लोग यहाँ पर कंडीशन चेकिंग करेंगे, ठीक है। अगर आपका बटन यहाँ पर प्रेस होता है तो हम लोगों का ये if statement चलेगी, और अगर आपका बटन यहाँ पर प्रेस नहीं होता है तो आप लोगों का क्या होगा, ये यहीं पर रुका रहेगा, ठीक है। इसके नीचे क्योंकि हम लोगों की कोई कंडीशन नहीं है, ये बार बार यहाँ पर चेक करता रहेगा, बटन ऑन नहीं है तो ये नहीं चलेगा, ठीक है। अब ये जो है आपका यहीं पर रुका रहेगा, बट इस बीच में हम लोगों का यहाँ पर क्या होगा, Timer ओवरफ्लो होगा, तो उस कंडीशन में आईएसआर यहाँ पर जो है वो एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। तो आईएसआर को पहले हम देख लेते हैं। अब आईएसआर के अंदर देखिए हम लोग क्या कर रहे हैं, जो OCR2 है इसकी वैल्यू को चेंज कर रहे हैं, ठीक है। या फिर आप कह सकते हैं OCR2 में हम लोग क्या वैल्यू डाल रहे हैं, एम स्पीड की। अब एम स्पीड जो है वो इनिशियली क्या है, वो जीरो है, ठीक है, और OCR की भी इनिशियली वैल्यू जीरो ही है। तो यहाँ पर हम लोगों का क्या है, OCR में वैल्यू अल्टीमेटली यहाँ पर जीरो ही आपको फिलहाल मिलने वाली है, ठीक है। अब इसके बाद देखिए अगर हम लोगों का बटन प्रेस होता है तो उस कंडीशन में क्या होगा। सपोज आप लोगों ने फर्स्ट टाइम इस बटन को प्रेस किया तो इस कंडीशन में हम लोगों का जो ये है, ये वाली कंडीशन सही होगी, तो हम लोगों का यहाँ पर क्या होगा, ये एग्जीक्यूट होगा। अब इसमें सबसे पहले हम लोग यहाँ पर डीले दे रहे हैं 200 मिली सेकेंड्स का। ये बेसिकली डिबाउंस टाइम है हम लोगों के बटन का, ठीक है। तो हर एक बटन का यहाँ पर अलग अलग डिबाउंस टाइम होता है, तो थोड़ा सा आप लोगों को यहाँ पर ये जो डीले है इसको कैलिब्रेट करके देखना पड़ेगा, इसको थोड़ा सा चेंज आपको करके देखना पड़ेगा। सिमुलेशन सॉफ्टवेयर में अगर आप इंप्लीमेंट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर 250 मिली सेकेंड्स का ये जो डीले है वो लिखना है, ठीक है। फिलहाल मेरे केस में क्या है कि जो ये बटन है मेरा 200 मिली सेकेंड्स में प्रॉपरली यहाँ पर वर्क कर रहा है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर 200 लिखा है। तो अब जब आपका बटन यहाँ पर प्रेस होगा, हम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं, जो एम स्पीड है इसकी वैल्यू को इंक्रीमेंट कर रहे हैं 51 से, ठीक है। इनिशियली आपका जो एम स्पीड है इसकी वैल्यू कितनी थी, जीरो थी, बट अब हम लोगों ने क्या किया, इसकी वैल्यू 51 से बढ़ा दी जब आप लोगों का बटन फर्स्ट टाइम प्रेस होगा, ठीक है। अब इसके बाद हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर चेक कर रहे हैं कि आपका जो एम स्पीड है इसकी वैल्यू 255 से ज्यादा तो नहीं हुई है। अगर इससे ज्यादा होगी तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर एम स्पीड को अगेन जीरो करेंगे। तो इनिशियली ये वाली कंडीशन तो हम लोगों की चलेगी नहीं, तो होगा क्या, यहाँ पर जो है हमारा एम स्पीड है इसकी वैल्यू फिलहाल 51 होगी। तो जब आपकी ये वैल्यू 51 होगी तो इसके करस्पॉन्डिंग अगर आप लोग यहाँ पर ड्यूटी साइकिल निकालते हैं तो हम लोगों का 20% ड्यूटी साइकिल आएगा, ठीक है। तो अब एम स्पीड की जो वैल्यू है हम लोगों की 51 हो चुकी है। अब इसके बाद अगर आपका बटन प्रेस नहीं होता है तो यहाँ पर Timer ओवरफ्लो होगा। Timer ओवरफ्लो होते ही हम लोगों का यहाँ पर देखिए OCR की जो वैल्यू है वो चेंज हो जाएगी, ठीक है। तो अब आपके OCR two की वैल्यू कितनी हो गई, 51 हो गई है। अब उसके करस्पॉन्डिंग ही आप लोगों का यहाँ पर जो वेव है वो जनरेट होती है। तो वेव अब जो आप लोगों को मिलेगी वो 20% ड्यूटी साइकिल में मिलेगी। अब इसके बाद अगर आपका बटन फिर से प्रेस आप नहीं करते हैं तो आपका 20% ही यहाँ पर आपको मिलता रहेगा। जब अगेन आप यहाँ पर बटन को सेकेंड टाइम प्रेस करेंगे तो हम लोगों का यहाँ पर जो ये वैल्यू है उसको हम फिर से 51 से इंक्रीमेंट कर देंगे, तो आपका यहाँ पर जो वैल्यू है 100 टू आएगी, ठीक है। तो उसके करस्पॉन्डिंग अगर आप देखें तो 40 परसेंट आपको ड्यूटी साइकिल मिलेगा। फिर ये चेक करेगा कि ये जो वैल्यू है एम स्पीड की वो 255 से ज़्यादा तो नहीं हुई है। फिलहाल ये वैल्यू ज़्यादा नहीं हुई है, तो फिर से आपका क्या होगा, यहाँ पर इंटरप्ट के थ्रू हम लोग ओ सी आर टू की वैल्यू को चेंज करेंगे, ठीक है। तो सेकेंड टाइम में आप लोगों को यहाँ पर 40 परसेंट ड्यूटी साइकिल मिलेगा। जब आप थर्ड टाइम प्रेस करेंगे तो आपको 60 परसेंट मिलेगा। फोर्थ टाइम अगर आप प्रेस करते हैं तो आपको 80 परसेंट मिलेगा। फिफ्थ टाइम अगर आप प्रेस करेंगे तो 100 परसेंट आपको मिल जाएगा। अब इसके बाद जैसे आप लोग सिक्स टाइम अपने बटन को प्रेस करेंगे तो उस कंडीशन में देखिए क्या होगा, आपका जो ये एम स्पीड है इसकी वैल्यू 255 से ऊपर एक्सीड कर जाएगी और जैसे ही ये कंडीशन आती है तो आप क्या करेंगे, एम स्पीड को अगेन जीरो कर देंगे। इसका ये मतलब है कि जब आप सिक्स टाइम अपने बटन को प्रेस करेंगे तो हम लोगों का यहाँ पर जो ड्यूटी साइकिल है वो भी जीरो परसेंट हो जाएगी, क्योंकि ओ सी आर टू में वैल्यू हम लोग यहाँ पर जीरो कर देंगे, ठीक है। तो ये हम लोगों का प्रोग्राम है। अब इसको हम लोग यहाँ से बिल्ड कर लेते हैं। सो, बिल्ड हो चुका है प्रोग्राम। इसके बाद इसको हम लोग हार्डवेयर में इंप्लीमेंट करके देख लेंगे। मैं फिलहाल इसको सिमुलेशन में इंप्लीमेंट करके आपको नहीं दिखा रहा हूं, अगर आप चाहें तो इसको इंप्लीमेंट करके यहाँ पर देख सकते हैं।
सो Microcontroller को हम यहाँ पर प्रोग्राम कर चुके हैं और जो भी हम लोगों का सर्किट कनेक्शन था वो हम लोगों ने कर लिया है, ठीक है। तो इनिशियली यहाँ पर हम लोगों का जो पल्स जनरेट हो रही है उसका ड्यूटी साइकिल ज़ीरो परसेंट है, या फिर आप कह सकते हैं कि आपको यहाँ पर कोई भी आउटपुट नहीं मिलेगा। अब जब फर्स्ट टाइम हम अपने बटन को प्रेस करेंगे तो उस समय हम लोगों की जो ड्यूटी साइकिल है वो ट्वेंटी परसेंट से इंक्रीज हो जाएगी। तो इसको मैं प्रेस करता हूं, तो देखिए प्रेस करते ही हम लोगों का जो यहाँ पर मोटर है वो स्टार्ट हो चुकी है और ये स्पीड जो है वो काफ़ी स्लो है, मतलब ट्वेंटी परसेंट आप लोगों की स्पीड भी यहाँ पर होगी। अब नेक्स्ट टाइम जब मैं इसको प्रेस करूंगा तो हम लोगों का ड्यूटी साइकिल फोर्टी परसेंट हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए हम लोगों का यहाँ पर जो मोटर है उसकी स्पीड भी थोड़ी सी बढ़ गई है। नेक्स्ट फिर से हम अगर इसको प्रेस करेंगे तो हम लोगों की जो ड्यूटी साइकिल है वो सिक्सटी परसेंट हो जाएगी और उसके बाद फिर से अगर आप प्रेस करते हैं तो ये आपका एटी परसेंट हो जाएगा और फिर से अगर आप प्रेस करते हैं तो ये आपका हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। तो देख पाएंगे आप लोग यहाँ पर हम लोगों का जो अब स्पीड है वो काफ़ी बढ़ चुकी है, या फिर आप कह सकते हैं हंड्रेड परसेंट हम लोगों का ये स्पीड है, ठीक है। अब इसके बाद अगेन हम लोग जब इसको सिक्स्थ टाइम प्रेस करेंगे तो आप लोगों का जो ये मोटर है वो स्टॉप हो जाएगी। ये देखिए ये हम लोगों का जीरो परसेंट फिर से हो गया। अब फिर से अगर आप प्रेस करेंगे तो ट्वेंटी परसेंट होगा। अब यहाँ पर देखिए मोटर हमारी नहीं चल रही है, ये ट्वेंटी परसेंट में क्या है कि स्पीड बहुत कम होती है तो इस वजह से ये नहीं चल पाएगा। तो उस केस में आपको इसको हल्का सा पुश देना पड़ेगा, ये देखिए, ठीक है। फिर से अगर आप प्रेस करेंगे तो ये फोर्टी परसेंट होगा, देन सिक्सटी होगा, देन आपका एटी परसेंट होगा, देन हंड्रेड परसेंट होगा और फिर से अगर आप प्रेस करेंगे तो ज़ीरो हो जाएगा।
सो आई होप आप लोगों को इतनी चीज़ें समझ आ गई होंगी। फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। सो बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ। बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिए। अपने फ्रेंड्स के साथ आप लोग ज़रूर शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।